sunita's kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज मेरे किचन में बना है होली स्पेशल एकदम स्पंजी और टेस्टी दही बड़ा। ये देखिए, देखने में कितना अच्छा लग रहा है, यकीन मानिए खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है। मैंने हरा चटनी और लाल चटनी दोनों ही डाल के बनाया, आप दोनों तरीके से बना करके खा सकते हैं, ये बहुत ही टेस्टी लगता है। तो मैंने कैसे करके बनाया है, आप स्टेप बाय स्टेप इसको फॉलो करें और मेरे तरीके से आप दही बड़ा बना करके खाएं। सबसे पहले एक कप के करीब आप कलाई का दाल ले लें। दाल को अच्छे से चुन लें, इसमें गंदगी बिल्कुल नहीं रहनी चाहिए। उसके बाद थोड़ा सा पानी डालते हुए दो तीन पानी से इसको अच्छे से मिलाते हुए धो लें। धोने से हो होता क्या है कि इसमें मिट्टी गंदगी जितनी भी रहती है सब वो साफ़ हो जाता है। इसको दो से तीन पानी से देखिए अच्छे से मिलाते हुए हमने इसको धो लिया है। धोने के बाद इसको पाँच से छः घंटे तक हमने फूलने के लिए छोड़ दिया था। देखिए पाँच से छः घंटे तक फूल चुका है। दो से तीन पानी से फिर से इसको धो ले। धो करके इसको पानी पूरा निकाल करके ले लें। एक मिक्सी का जार ले लें और जितना भी दाल है इसमें से आधा दाल डाल करके एक बार में आप पीस लें। पानी इसमें बिल्कुल ना डालें। पानी डालने के बाद होता क्या है कि ये पतला हो जाता है तो दही बड़ा अच्छे से बन नहीं पाता है, इसलिए बिना पानी का ही इसको पीसना है। इसका ढक्कन लगा करके एकदम दरदरा सा पीसना है, बिल्कुल बिल्कुल इसका फाइन पेस्ट बिल्कुल नहीं बना है। ये देखिए पिसा हुआ चला गया है। इसी तरह से दूसरा बैच भी ले लें और उसको भी इसी तरह से पीस लें। पीसने के बाद एक बड़ा सा बॉल में निकाल लें इसको। अगर इंस्टेंट बना करके खाना है तो आप मीठा वाला सोडा डाल सकते हैं, और नहीं तो इसको पाँच मिनट तक फेंटने के बाद बहुत ही स्पंजी बन करके तैयार होता है। बिना सोडा का भी बहुत ही बढ़िया बनता है। इसको लगातार इस तरह से पाँच मिनट चलाएंगे तो ये एकदम अच्छे से फेंट करके पूरा फूल जाता है। देखिए कितना अच्छा से ये फूल चुका है। अब हम इसका दही बड़ा बनाएंगे। इसको पाँच मिनट तक ऐसे छोड़ दें। मिलाने के बाद पाँच मिनट तक इसको ऐसे ही छोड़ देना है। छोड़ने के बाद तब इसका बनाएंगे हम। गैस पर हमने एक कढ़ाई चढ़ा दिया, उसमें हाफ लीटर के करीब तेल डाल दें। तेल डालने के बाद इसको मीडियम फ्लेम में गर्म होने दें, ज़्यादा हाई फ्लेम में बिल्कुल ना गर्म करें। जब तक में इधर तेल गर्म हो चुका हो जाता है तब तक दूसरे साइड पर आप एक बर्तन चढ़ा दें, उसमें जो है ना आधा लीटर के करीब पानी डाल दें और एक चम्मच के करीब नमक डाल दें। नमक डालने के बाद हल्का गुनगुना इसको गर्म कर लेना है, ज़्यादा गर्म बिल्कुल ना करें।
इसको अच्छे से मिला दें। मिलाने के बाद चार से पाँच मिनट में थोड़ा गर्म हो जाता है। गर्म जब हाथ सहने तक हो जाए गर्म तो गैस को फिर बंद कर दें। और इधर देखिए तेल एकदम अच्छे से गर्म हो चुका है। तो हथेली पर पानी लगा लें। पानी लगाने के बाद थोड़ा सा इसका घोल ले लें। लेने के बाद फिर उंगली में पानी लगाते हुए बीच में इसका होल बना दें। होल बना करके उसके बाद इसमें डाल दें। आप चाहे तो बिना होल का भी ऐसे भी बना सकते हैं। एक एक करके इसी तरह से हथेली पर पानी लगाते हुए इसका गोल गोल बनाते जाएं। आप इस तरीके से बनाएंगे तो ये और भी सॉफ्ट बनता है। अब बीच में होल हो जाने की वजह से होता है, चारों तरफ से एकदम अच्छे से स्पंजी बन करके तैयार होता है दही बड़ा। दूसरा भी इसी तरह से बना लें। इसी तरह से दो या तीन या चार दही बड़ा जितना भी हो आप इसको डालते हुए देखिए हमने इसको फेंटा था अच्छे से तो कितना अच्छे से एकदम फूल रहा है। इसको मीडियम फ्लेम में अच्छे से इसको छान लें। हल्का कलर चेंज हो जाए उसके बाद इसको हम निकाल लेंगे। ज़्यादा बिल्कुल लाल ना करें, नहीं तो आप अपने पसंद के अनुसार ज़्यादा भी लाल कर सकते हैं। देखिए एकदम अच्छे से ये सेका हुआ चला गया है। अब इसको निकाल लें। निकाल करके हमने जो पानी गर्म करके रखा था उसी में निकाल करके उसी में हम डालते जाएंगे। दूसरे साइड जो हमने पानी चढ़ा करके रखा था, जितना भी हमने कलाई का दाल पीस करके रखा था, उड़द की दाल, सभी को इसी तरह से लेकर के पूरा एकदम छानते जाएं। और छान करके बगल वाला जो गर्म पानी वाला कढ़ाई था उसमें इसी तरह से डालते जाएं। देखिए छाना हुआ चला गया। पानी में जो हमने डुबा करके रखा था ये अच्छे से पानी सोख चु-, सोख चुका है। दो मिनट के बाद जो है ना इसका हल्का पानी गारते हुए इसको निकाल ले सभी को। ज़्यादा देर तक बिल्कुल ना छोड़े, और नहीं तो पूरा एकदम अच्छे से गलने लगता है, इसलिए दो मिनट के बाद ही इसको निकालें। देखिए सभी को हमने निकाल लिया। अब चलिए हम इसको प्लेट में निकालते हैं। कितना अच्छा लग रहा है, एकदम शानदार सा दही बड़ा बन करके तैयार है। तो हमने एक प्लेट ले लिया है। प्लेट में तीन, चार या दो जितना भी दही बड़ा आपको लेने का मन है उतना दही बड़ा इसमें ले लें। मैं आपको दिखा रही हूँ किस तरह से बनाया जाता है। तो मैंने चार दही बड़ा लिया है, आप चाहे तो दो दही बड़ा का भी बना सकते हैं। इसमें ना भरपूर दही डाल दें। मैंने एक लीटर के करीब दूध का दही जमा करके रखा था। आप चाहे तो घर का, नहीं तो मार्केट से भी ख़रीद करके दही ला सकते हैं। दही खट्टी वाली बिल्कुल ना लें, एकदम ताज़ी दही ले तो ज़्यादा अच्छा लगता है। तो ये देखिए भरपूर हमने इसमें दही डाल दिया है।
दही डालने के बाद इसमें थोड़ा सा जीरा पाउडर, भुना हुआ जीरा पाउडर डाल दें और लाल मिर्च पाउडर डाल दें इसमें और थोड़ा सा इसमें काला नमक डाल दें। काला नमक डालने के बाद इसमें थोड़ा सा और हमने मिर्ची पाउडर इसमें डाला है। थोड़ा सा काला नमक और थोड़ा सा हमने, मुझे कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा और डाला है। उसके बाद हमने ये देखिए Tomato ketchup डाला है। आप चाहे तो Tomato ketchup डाल दें और नहीं तो इमली की चटनी भी डाल सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो उस अनुसार से बना करके आप दही बड़ा खा सकते हैं। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है देखने में। आप इस होली में इस तरीके से दही बड़ा बना करके खाएं, बहुत ही टेस्टी होता है और साथ साथ हेल्दी भी बहुत होता है, बहुत ही सुपाच्य होता है। एक ये तरीका है, एक मैं दूसरा तरीका भी बता रही हूँ। इसमें मैंने तीन दही बड़ा लिया है। तीनों को लेने के बाद इसमें भी ऊपर से ढेर सारा दही डाल दें। दही कम ज़्यादा आप अपनी पसंद के अनुसार कर सकते हैं। देखिए हमने पूरा एकदम दही डाल दिया है। दही डालने के बाद इसमें मैंने धनिया की पत्ती की चटनी पीस करके रखा था तो वो उसमें थोड़ा सा डाल दें। उसके बाद फिर से उसमें Tomato ketchup डाल दें या इमली की चटनी डाल दें, दोनों में से जो पसंद है वो डाल सकते हैं। ऊपर से जीरा पाउडर डाल दें, थोड़ा सा इसमें काला नमक डाल दें और मिर्च पाउडर डाल दें। ये शानदार दही बड़ा बन करके तैयार है। आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये दही बड़ा आपको कैसा लगा। और मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आप सभी को मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।